हलो एवरीवन, वेलकम बेक तो पाई कोचिंग इंस्टिटूटूटूटूटूटूटूज टॉपिक इस टेबल आफ एनी टू डिजिट नमबर्स। मीन्स आज हम करेंगी टेबल्स जो टू डिजिट्स के होते हैं। फॉर एक्जामपल 10 से लेके 99 तक। Most of the time students टेबल्स लेन कर लेते हैं 1 से लेके 11 तक। उसके बाद जैसे 12, 13, 14 स्टार्ट होते हैं उनको प्रॉब्लम आती है। तो मेरे स्टूडेंट्स जो हैं वो भी मुझे कहते हैं कि मैं कोई न कोई ऐसी ट्रिक बताईए जिसके कारण हमें टेबल्स जो हैं हम एजी से लर्न कर सकें। मल्टिप्लिकेशन करके देखते हो तो वो कंजूमिंग टाइम लगता है एक्चली स्टूडेंट्स आपको मैं शॉटकट मैथड बता रही हूं जिसकी हैल्ट से आप इजी से अपने टेबल्स को क्या कर सकते हो लर्न कर सकते हो अभी जैसे मैंने बोला कि 1 से लेके 9 तक सब स्टूडेंट्स को mostly टेबल्स लर्न होते हैं तो mainly जो हम आज trick use करेंगे उसमें आपको जो table लिखने होंगे 1 से लेके 9 तक लिखोगे, let us see, we'll start from the table 13, 13 का जैसे आपको table लिखना है तो आप क्या करोगे, 3 का table लिखोगे अलग से and 1 का table आप लिखोगे अलग से, 3, 1, 3, 3, यह वला 3 का table लिखा complete, next side by side हमें किसका table लिखना है 1 का, 1, 2, 3, 4, 5, here is 6, 7, 8, 9, 10, आपने table लिख लिख लिया 3 का and 1 का, next step में आपको क्या करना है, देखो यह जो digits है हमारे पास only है, once digit पर, 3, 6, 9, हमें 10th place पर अगर कुछ भी नहीं है, आप वहाँ पर 0 apply कर दो, okay, next आपको क्या करना है step में, यह वाला जो table लिख रहे हो, उसका आपको लेना है, 10th digit वाला place and इस type पर आपने जो table लिखा है, उसका आपने place लेना है, once digit place, means 10th digit place and once digit place, इन दोनों को आपको always क्या करना है, add, like this, we will add these two numbers, next हम start करते हैं, जब आप इनको add करोगे, तो आपको क्या करना है, 3 as it is हमारा आ जाएगा, 1 plus 0 that is equals to 13, similarly this way, 6 हमारा as it is, 2 plus 0 that is equals to 2, 9 same as 3 plus 0, 3, next, again आपको क्या करना है, 4 and 1 को add करना आपको, 4 and 1 को add करेंगे, तो हमारा answer क्या आएगा, 5 means 5 is here, 2, next is 5 as it is आप लिख दोगे, 5 plus 1 that is equals to 6, next, 8 आप as it is लिख दोगे, 6 plus 1 that is equals to 7, similarly this way, 1 same as 7 plus 2, 9, 4 same as 8 plus 2, 10, 7 same as 9 plus 2, 11, 0 same as 0 plus 3, यहाँ पर हम करेंगे, 0 plus 3, here is 3, here is 1, 130, तो आपने कितने easy method से देखो, अपने table को लिखा है, next table is 27, 27 का आपको table लिखना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, table किसका लिखेंगे, 7 का, तो मैंने यहाँ पर लिख लिख लिया है, 7 का table, like this, next मुझे table किसका लिखना था, 2 का, तो हमने इस row में क्या लिखा है, 2 का table, next step हमारा क्या था, first वाले का जिसका आपने table लिखा है, means हमने 7 का table लिखा है, उसका हमें क्या लेना है, 10्स डेज़ीट प्लेस, and ये वाली number का जो हमने table लिखा है, उसका हमें क्या लेना है? Once digit, इन दोनों को हम क्या करेंगे? Always add, तो मैंने ये boxes बना के add किया है, 2 plus 0, 4 plus 1, like this, हम सबको add करेंगे and here we will write down the answer. 7 हम लिखेंगे as it is, 2 plus 0, that is equals to 2, here is 4, 4 plus 1, that is equals to 5, 1 same as, 6 plus 2, here is 8, 8 same as, 8 plus 2, 10, 5 same as, 3 plus 0, 3 and ये वाला 1 लिखेंगे हम यहां पर. Now again, 2 same as, 4 plus 2, 6 and 1 same as, 4 is same as, 4 plus 4, 8 and 1, 6, 6 and 5, 11, 1 carry over, 1 plus 1, 2, 3 same as, 8 plus 6, 14, 1 carry over, 1 plus 1, 2, 0, 7 plus 0, 7 and ये वाला 2, same as. तो इस shortcut method के साथ, आप अपने tables को क्या कर सकते हो, learn कर सकते हो, with easy method. Next, हम table discuss करते हैं, 92. 92 का table लिखने के लिए, सबसे पहले आप table किसका लिखोगे? 2 का. And next, 9 का table लिखना है, तो हमने यहां पर table किसका लिख लिया है? 9 का. तो यहां पर हमें add कौन सा करना है? इस number का 10s place and इस number का 1s place. 10s number पर देखो, यहां तक कुछ भी नहीं है, तो हम अपनी तरफ से क्या apply कर देते हैं? यहां पर 0, 0, 0. अगर आप 0, 0 लिख लोगे तो इससे क्या है? बच्चों को confusion नहीं रगता. नेक्स्ट हमें add क्या करना है? 10s digit place and 1s digit place. इन दोनों को add करना है हमें, तो हम यहां पर किसका sign apply करेंगे? addition का. नाव हम addition स्टार्ट करते हैं. 2, same as 9 plus 0, that is equals to 92. 4, same as, next is 8 and next is here, 1. 6, same as, 7 plus 0, 7 and yewala 2, same as. 8, 6 plus 0, 6 and yewala 3, same as. Again is 0, 5 plus 1, 6, 4, same as. 2, same as, 4 plus 1, 5 and yewala 5, same as. 4, 4, 6, 6, 2 plus 1, 3, 7, 8, same as. 1 plus 1, 2, 8. Next is 0, same as. 0 plus 2, 2 and here is 9. तो इस easy method के साथ, आप अपने बच्चों को tables learn करवा सकते हो. From 10 to 99. Please share it with other students. और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल तो गेट माई लेटेस्ट नूव वीडियोस. Thank you everyone. आप दोवाईब आपियोस.